हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Singhkori Education यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है अजय शर्मा और दोस्तों जैसा कि आप थंबनेल में देख पा रहे हैं, Arithmetic Progression को पढ़ने का सबसे सही तरीका क्या है, कैसे हम AP को पढ़ें, कैसे हम इसके क्वेश्चन सॉल्व करें। सर मैं क्वेश्चन लगा रहा हूं, मेरे से क्वेश्चन नहीं हो रहे, मेरे को पता नहीं लग पा रहा है कैसे क्वेश्चन को अप्रोच करना है, कैसे क्वेश्चन को पढ़ना है। ये सारी चीजें, ये सारे डाउट्स आप लोगों के आ रहे हैं। आप लोगों को यहाँ पर दोस्तों Arithmetic Progression को कैसे सॉल्व करें, आज इस वीडियो में उन सभी बातों का आंसर आपको मिल जाएगा। और इसके बाद हो सकता है आपकी AP के जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनको आप अलग तरीके से सोचोगे, उनको आप अलग तरीके से सॉल्व करोगे। दोस्तों आज की वीडियो आप सभी लोगों के लिए चैप्टर नंबर 5 है आपका क्लास 10th वालों सभी बच्चों का मैथमेटिक्स का, वो सारी की सारी चीजें आज क्लियर हो जाएगी इस वीडियो के माध्यम से। तो आप सभी को पता है भाई Arithmetic Progression के अंदर यहाँ पर गिने चुने तीन फॉर्मूलाज हैं। इन तीन फॉर्मूलाज को सबसे पहले आपको स्टडी करना है। हम फोकस करते हैं दोस्तों क्वेश्चंस के ऊपर और हमें बेसिक तक नहीं पता होता, और बेसिक अगर नॉलेज नहीं होगा तो हम कभी भी दोस्तों आगे नहीं जा पाएंगे। तो आइए दोस्तों AP को यहाँ पर बेसिक से क्लियर करते हैं और एक बार समझते हैं कि ऐसे क्वेश्चन किस तरीके से सॉल्व किए जाए ताकि यहाँ पर दोस्तों जितने भी क्वेश्चन अलग अलग लैंग्वेज के क्वेश्चन पे बनते हैं वो सारे के सारे क्वेश्चन मेरे से सॉल्व हो जाए। ये आपके दिमाग में सबसे पहले आता होगा। वन शॉट भी देख लिया, सब कुछ देख लिया, जैसे ही नया क्वेश्चन आता है वैसे ही अटक जाते हैं, या फिर होता है यार इसमें निकालना क्या है, प्रॉब्लम समझ में नहीं आ रही है, क्या हो रहा है, कैसे क्या पूछा गया है, कैसे इक्वेशन बनाऊं, किस तरीके से ए का वैल्यू निकालूं, किस तरीके से डी का वैल्यू निकालूं, किस तरीके से an का वैल्यू निकालूं। तो उससे पहले आपको ये तीन फॉर्मूला अच्छे से पता होने चाहिए। तो ये फॉर्मूला क्लियर तो भैया सब कुछ क्लियर। पहला फॉर्मूला जो है वो है हमारा an का, जिसमें मैंने बताया था आप लोगों को जब बेसिक क्लास ली थी, आप बहुत इंट्रोडक्शन क्लास के अंदर जा सकते हैं, यहाँ पर प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। AP जब मैंने पढ़ाया था तब मैंने आपको बताया था कि इन फॉर्मूलाज पर फोकस करना बहुत इंपॉर्टेंट है। बच्चे फॉर्मूला नहीं देख रहे हैं, बच्चे डायरेक्टली सोच रहे हैं भैया इसको सॉल्व करें, जब तक कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी नहीं आएगी क्वेश्चन कैसे बनेंगे। तो एन का फॉर्मूला मतलब मैंने बताया था कि एड्रेस को दिखाता है कौन सा नंबर कितने टर्म पे बैठा है, A1 A2 A3 A4 का वैल्यू क्या है, एन उसको दिखाता है, एन नंबर ऑफ टर्म्स को दिखाता है। तो दोस्तों यहाँ पर बात करें तो आगे हमारे पास आता है a plus n minus 1 into क्या होता है दोस्तों, d होता है। ए हमें पता है दोस्तों फर्स्ट टर्म है, बहुत बेसिक सर ये क्या बात कर रहे हो आप, बिल्कुल बेसिक यहाँ पर मेरे को बता रहे हो। अरे भैया पता होना चाहिए तभी तो आप आगे बढ़ पाओगे। डी होता है जी कॉमन डिफरेंस, आपको ये भी पता है सर कि कॉमन डिफरेंस क्या होता है, भाई सभी लोगों को ये पता होना चाहिए, कॉमन डिफरेंस के बारे में भी नॉलेज होनी चाहिए। और एन है जी नंबर ऑफ टर्म्स, ये भी आपको पता है ये क्या है हमारा नंबर ऑफ टर्म्स है। ये आपको क्लियर हुआ। ये तीन बातें अगर आपको पता है तो आपको यहां पर AP में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। सबसे पहले ए को आइडेंटिफाई करना, डी को आइडेंटिफाई करना। आप सबसे पहले जब भी इस फॉर्मूले को लगाओगे तो अपने दिमाग में एक बात रखनी है कि मुझे कौन कौन सी वैल्यूज गिवन है, क्या मेरे पास ए है, क्या मेरे पास डी है, क्या मेरे पास एन है, क्या मेरे पास an है। ये अगर आपको पता होगा तो डेफिनेटली आप क्वेश्चन को क्रैक कर पाएंगे। सबसे पहला स्टेप। दूसरा स्टेप, जो दूसरा जो फॉर्मूला है दोस्तों वो है हमारा एसएन का फॉर्मूला। एसएन का फॉर्मूला क्या है, n/2 है सर, और साथ में क्या है 2a plus n minus 1 into d। अपना नाम भूल जाओ भैया, लेकिन ये फॉर्मूलाज नहीं भूलने हैं। वही चीज यहां पर भी a जो है वो फर्स्ट टर्म है, बस ये क्या है दोस्तों, ये है जी हमारा सम ऑफ एन टर्म्स के बारे में बातचीत होती है यहाँ पे। तो सम ऑफ एन टर्म्स यहाँ पर हमें लिखना है और ये हमें मेंशन करना है कि सम ऑफ एन टर्म्स यहाँ पर क्या है, एस एन दिखाता है। ए एन क्या दिखाता है, एन टर्म्स को दिखाता है भैया, एन टर्म्स का एड्रेस बताता है। आप तो ये भी नोट डाउन कर सकते हैं, अपनी कॉपी में लिख सकते हैं इसको। अब इसी फॉर्मूले से तीसरा फॉर्मूला आता है, बेसिकली है तो दो ही फॉर्मूलाज, इसी से एक और फॉर्मूला निकल के आता है जिसको हम तीसरा फॉर्मूला बोल देते हैं। इसी को आप ब्रेक कर दो। कैसे ब्रेक करूं sir, S N equal to को आप लिख दीजिएगा n/2 लिखिए और साथ में क्या करें a plus a, 2a को क्या कर दें a plus a लिख दें और साथ में plus n minus 1 into d को एज it is लिख दें। क्या इसको मैं ऐसे तोड़ सकता हूं, 2a को मैं ये लिख सकता हूं a plus a लिख सकता हूं, डेफिनेटली लिख सकता हूं। तो a plus a मैंने लिख दिया। तो तीसरा जो फॉर्मूला बना दोस्तों वो क्या बन गया, यहां पर मेरा जो फॉर्मूला बन गया वो बन गया Sn equal to n/2 आया और साथ में क्या आ गया दोस्तों a plus, ये पूरा पार्ट क्या है आप लोग देख पा रहे होंगे, ये रहा जी a plus n minus 1 into d, मतलब an से आप इसको रिप्लेस कर सकते हैं। तो a plus an यहाँ पे आ गया। मतलब क्या कि sir Sn equal to n/2, n term का मतलब हो गया भैया लास्ट टर्म, तो a plus l से भी आप इसको दिखा सकते हैं। an को ही हम क्या कह देते हैं भैया, l भी कह देते हैं, लास्ट टर्म भी कह देते हैं। तो ये बेसिक जब तक क्लियर नहीं होगा, ये इंपॉर्टेंट सारी बातें, ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स नहीं पता होंगे, तब तक क्वेश्चन तो नहीं होने वाला है। क्वेश्चन करने के लिए इन सभी चीजों के बारे में अच्छे से पता होना चाहिए। अब बच्चों को प्रॉब्लम आती है कि हमें एक तो दे दिया 3 टर्म, एक दे दिया 7 टर्म, दोनों को ऐड करवा रहे हैं। अरे भैया तो 3 टर्म पे एड्रेस रखोगे तो 3 माइनस 1 क्या होगा, 2d होगा, a plus 2d बनेगा। एक 7 टर्म है तो a plus 6d बनेगा। A plus 2d और a plus 6d को जोड़ दो, उसके बराबर कुछ दिया हुआ है, 8 दिया हुआ है, 10 दिया हुआ है, 12 दिया हुआ है, वो रख दो और इक्वेशन को बना लो। a को a के साथ जोड़ोगे लाइक टर्म से 2a हो जाएगा, d को d के साथ जोड़ोगे तो क्या बन जाएगा भैया, d वाला टर्म आ जाएगा। तो ऐसे करके आप इक्वेशंस को फॉर्म कर सकते हो। ये थे हुए बेसिक क्वेश्चन। और अगर आपको ए, डी या कोई भी चीज निकालनी हो तो दो इक्वेशन दो वेरिएबल इक्वेशन का यूज करो, या फिर दोस्तों आपको यहां पर निकालना पड़ सकता है कि यहां पर ए का वैल्यू आपको निकालना पड़ गया, डी का वैल्यू आपको निकालना पड़ गया, एन का वैल्यू आपको निकालना पड़ गया, या फिर एसएन का वैल्यू आपको निकालना हुआ, या लास्ट टर्म आपको निकालना हुआ। तो ये जितने भी फॉर्मूलाज हैं, मतलब ये तीन इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज है, वैसे तो मैं दो ही कहूंगा, ये तीसरा फॉर्मूला तो इसी से निकला है। तो यहां पर आपको पता होना बहुत इंपॉर्टेंट है कि यहां पर अप्रोच क्या है। जब एक बार फॉर्मूला क्लियर, उसके बाद आता है दोस्तों AP की प्रॉब्लम्स के ऊपर। प्रॉब्लम क्या है कि सर मान लो मुझसे लास्ट टर्म पूछा गया, अब लास्ट टर्म के लिए मुझे देखना पड़ेगा कि फर्स्ट टर्म दिया हुआ है, एन का वैल्यू दिया हुआ है, एसएन दिया हुआ है, तो क्या लास्ट टर्म इस फॉर्मूले से आ जाएगा? बिल्कुल आ जाएगा, आप आराम से इसको निकाल सकते हैं। पहले हमें क्या करना है, बहुत आराम से क्वेश्चंस को समझना है। क्वेश्चन को देख के, उसके लैंग्वेज को देख के आधे लोग तो भाग जाते हैं, 60% लोग तो हथियार डाल देते हैं वहीं पे। तो सबसे पहला काम करना है, हिम्मत जुटानी है अपने अंदर और AP के क्वेश्चन को बहुत आराम से पढ़ना है और जो भी इंफॉर्मेशन आपको दी हुई है उसको लिख लेना है। उसके बाद क्या करना है दोस्तों, अप्रोच करना है कि ए और डी जो है, ए हो गया या डी हो गया या फिर एन का वैल्यू हो गया, इसको कैसे आइडेंटिफाई करूं, कैसे इसको निकालूं, ये आपको पता होना चाहिए। सारी वैल्यूज को रखिए, फॉर्मूला दिमाग में आ जाना चाहिए कि एन निकालना है, मतलब मुझे एड्रेस बताना है A1 A2 A3, A5, कोई मुझे यहाँ पर A5 का वैल्यू पूछ रहा है तो A5 का वैल्यू बताना है तो AN वाला फॉर्मूला यूज करूंगा। कोई मुझे सम ऑफ एन टर्म्स या सम ऑफ 16 टर्म्स यहाँ पर यूज कर रहा है, ये वर्ड यूज कर रहा है, तो मुझे SN वाला फॉर्मूला लगाना है। कंफ्यूजन आपके अपने आप दूर हो जाएंगे। दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो काफी हेल्प करेगा। AP को एक बार लगाने से पहले इस वीडियो को जरूर से देख लेना, जो भी बातें मैंने बोली है उस पर आप फोकस करना, ये सारे पॉइंट्स आप लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो दोस्तों मिलते हैं ऐसी किसी इंफॉर्मेटिव वीडियो में, वहां आगे बात करेंगे सर्कल को करने का क्या तरीका है, ऐसी ही कोई छोटी छोटी वीडियोस बना के आपको बताने की और आपको गाइड करने की कोशिश करेंगे कि चैप्टर को लेके अपने अंदर से जो फियर है उसको बाहर निकाल दो। सर्कल वो करेंगे। इसके अलावा क्या होगा दोस्तों, हम आगे स्टैटिस्टिक्स का देखेंगे, आगे एओटी का देखेंगे, क्वाड्रेटिक इक्वेशन का देखेंगे, कंस्ट्रक्शन, कैसे ऐसी चीजें हैं जिनको अप्रोच किया जाए जिनसे हमें डर लगता है, उसको हमें डर को अलग से अलग कर देना। भैया एग्जाम से पहले जो फियर है वो हट जाएगा तभी जाके तो नए नए क्वेश्चन कर पाओगे। तो बेसिक को क्लियर करो, बेसिक पे फोकस करो, डेफिनेटली आपसे क्वेश्चन बनेंगे। उम्मीद करता हूं इस वीडियो के बाद आप सभी लोगों से यहां पर 90% क्वेश्चन तो जरूर बन जाएंगे। जो भी डाउट होगा Singhkori Education तो आप लोगों के लिए है ही, डाउट सॉल्विंग क्लासेस भी आगे होंगी। मिलते हैं आप लोगों से ऐसी किसी इंफॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। All the best.